आप सभी को साहिब शिरी गुरु रामदास महाराज जी के परकाश पुरुग की धेर सारी शुप कामने गुरु रामदास साहिब के बारे में मैं क्या कहूँ उनका नाम लेते ही मन में प्यार उमड पड़ता है उनके नाम में ही इतनी मिठास है कि तन्मन उनके नाम से खिल उठता है गुरवानी में एक बहुत ही खुबसूर्थ पंक्ती है के जैनी जिस लाहौर शहर जहां से उस वक्त धर्म कर्म उड़ गया था वही शहर अब अमरित का चश्मा बन गया है वही शहर अब प्रमात्मा की भक्ति करने वाला स्थान बन गया है क्योंकि वहां शिरीगुरु रामदास जी का जनम हुआ है धन धन शिरीगुरु रामदास जी का परकास यानि जनम लहावर शहर की चुना मंडी में हुआ अब वहां पर यह गुर्द्वरा सहब शिरीगुरु रामदास जी की याद में शिशोबित हैं जो उनके बच्पन की याद दिलाता है गुरु सहब की पिता जी का नाम हरदास जी था और माता जी का नाम माता दिया जी था गुरू रामदाची का नाम उनके माता-पिता ने जेठा रखा क्योंकि वह गर की पहली संतान थी इसलिए उनका नाम जेठा रखा पंजाम में जब कोई पहला बच्चा जरम लेता है तो उसको जेठा कहते हैं गुरू सहीब ने अभी तो बच्चपन भी पूरी तरे देखा नहीं था कि उनके सिर से माता-पिता का साया उठ गया और वह यतीम हो गए यह समा बहुत ऐसे था माता-पिता का ना होना ऐसा है जैसे सिर पर आस्मान ना होना उस वक्त रिष्टेदारों ने भी मूँ फेर लिया कि हम इसको क्यों सुंभा लिए तो वहाँ पर गुरू सहीब के नानी जी थी उन्होंने गुरू सहीब जी को कहा कि आप हमारे साथ चलें तो गुरू जी अपनी नानी जी के साथ बासर के जो के अमरित सर साहिब के नजदेक तरन तारन में है वहाँ पर आगे बासर के वही गाउं है जहाँ पर गुरू अमरदास्ची का जर्म हुआ था इस गाउं में गुरू रामदाश्ची ने उनकी उपमा सुनी, उनके बारे में इतना सुना के उनसे मिलने का मन हुआ है। उमर चाहे गुरू सहब की छोटी थी, मगर उनका मन बहुत ही मजबूत और प्रेम से भरा था। वह अपने नानी के घर तो आ गए थे, मगर नानी भी बड़ी मुश्कल से घर का गुजारा कर पाती थी। तो गुरू सहब ने छोटी उमर में ही काम करना शुरू कर दिया, ताँ जो वह खुद का और नानी का पेट भर सके। तो नानी उसे रोज चने बना कर देती और गुरू जी उसे गली गली जाकर बेचा करते थे। ऐसा काफी दिन चलता रहा, लेकन उनके मन में गुरू अमरदाजी से मिलने की चाह साथ साथ उनके चली आ रही थी। यह सोचते सोचते उन्होंने एक दिन गुएंदवाल सहभ जाने का मन बना लिया। जहां पर गुरू अमरदाजी थे, सोचा वहां पर काम भी करूँगा और गुरू अमरदाजी से भी मिल लूँगा। गुरु अमर्दास और पाई जेठा यानि गुरु रामदास जी जब मिले इसके बारे में भी गुरुबानी में बहुत खुबसूर्त भट्टों ने लिखा है के गोविंदवाल गोविंदपुरी सम जल्यन तेर विपास बनायों गयों दुख दूर बर्खन को सो गुरु मुख देख गुरु सुख पायों अर्थात कि जिस सद्गुरू यानि शेरी गुरु अमर्दास्ची ने जो जे नगर गोइंदवाल जो ब्यास नदिके किनारी बनाया उस शहर को बसाने वाले गुरु गुरु अमर्दास्ची को मिलके मुझे बहुत अनन्द आया। हस्मुक और गुरु प्रेमी से मिलकर गुरु अमर्दास्ची भी बहुत खोश हुए। उनने पाईजेठा जी के सेर पर हाथ रखा। तब से पाईजेठा यानि गुरु रामदास्ची गुरु अमर्दास्ची के साथ ही वहाँ पर रहकर उनके साथ सेवा ने बाने में लगे वहीं ही रहने लगे गुरु जी वहाँ पर सेवा भी करते थे और गुरु अंगिस साब जी द्वारा चलाई हुई गुरु मखी की कक्षा में पढ़ाई भी करते थे गुरु सेब ने वहाँ रहकर पढ़ाई भी की और संगीत भी सीखा नानी जी के दिहान के बाद अब वहीं दिन रात गुरु अमर्दाची के पास ही वह रहने लगे अब उनकी दुनिया बस गुरु ही थी पाई जेठा जी ने गुर्बानी को सीख कर पहले से ज़्यादा प्रेम सुभा वाले नरम दिल वाले दियावान और निडर बन गए एक दिन जब गुरु अमर्दाची को उनकी पतनी कहने लगी कि अब हमारी बेटे जवान हो गई है उसकी शादी के लिए कोई अच्छा लड़का ढूनना चाही गुरु अमर्दाची ने मुस्करा कर कहा कि कैसा लड़का होना चाही तो माताजी ने कहा कि संदर हो गुनवान हो बड़ों का सतकार करना जानता हो अभी ये बाते कर ही रहे थे कि वहां से पाई जेठा जी जो कभी गुरु नहीं बने थे वह वहां से गोजर रहे थे तो माताजी ने कहा कि हा बिलकुल ऐसा ही लड़का चाही जिसमें सारे गुन मौजूद हो तो गुरु अमर्दाची ने कहा कि इस जैसा तो बस यही एक ही है बस फिर क्या था गुरु अमर्दाची केवल गुरु ही नहीं थे उन्होंने पिता होने का फरज भी निभाया और अपनी पुत्री का अनंदकारज पाइजेठा यानि गुरु रामदाची से करवा दिये गुरु रामदाची अनंदकारज के बाद भी सेवा करते रहे और गुरु अमर्दाची के सपने को अपने आख्वों से लिए गुरू रामदास जी को उन्होंने अकबर के दरबार में बेजा और कहा कि वहां जाकर अकबर के मन में जो शंके हैं जाओ उन्हें दूर करके आओ क्योंकि उस वक्त के वजीरों ने राजा अकबर के कान भर दिये थे कि गुरु अमरदास ने अपने बानी में मुस्लम के बारे में बहुत गलत लिखा है तो उसी गलत फहमी को दूर करने के लिए गुरु अमरदास जी ने पाई जेटा थे उन सब के बारी-बारी जवाब बहुत ही अच्छी सलीके से दिये उनके चेरे पर जरा से भी शिकन ना थी इतने प्रेम और स्यानब से सब के जवाब दिये कि अकबर ने गुरु सहब को गले लगा गर कहा कि तुमने मेरे मन के सारे शंके दूर कर दिये जब ये खबर गुरु अमरदास जी को मिली तो वो भी बहुत परसन हुए शिरी गुरु अमरदास जी ने गुरु रामदास जी को 1574 में गुरु गद्दी दी गुरु रामदाशी ने गुरगदी पर बैठने के बाद बहुत सारे कारज किये जैसे गुरु सहब की बानी को घरगर पहुचाना गुरु अमरदाशी के रस्ते पर चल कर लोगों के लिए पीने की समस्या को दूर करते हुए कुएं, बॉली और सरोवर बनाना और जो सबसे बड़ा कारज गुरु सहब ने किया वो था शरी अमरश्छर को बसाने का कारज शुरू करना गुरु रामदाशी ने पांसो बिगा जमीन साथ सो अकबड़ी रुपे में करीद कर इस शहर को बसाना शुरू किये गुरु जी ने इसका नाम गुरु का चक रखा बाद में इसी शहर का नाम रामदासपुर पड़ा और अब इसे अमरिसर सहब कहते हैं यहीं पर गुरु रामदास जी ने सुरोवर बनवाने शुरू किये दरवार सहब के सुरोवर की शुरुवात भी गुरु सहब ने की शिरीकुरु रामदाश्ची ने उससे भी बड़ा कारजे किया कि उन्हें बहुत ही अनमौल गुरु बानी को लिखा बहुत सारे रागों, छंदों, सलोकों, वारों में गुरु सहब ने बानी लिखे गुरु रामदाश्ची ने बानी लिखी और भी काफी कारज जो गुरु सहब ने किये उनके गर में तेन पुत्रों ने जनम लिया पृथिचन, महादेव और गुरु आरचन सहब जी गुरु रामदाश्ची ने अपनी पूरी उमर गुरु के बताय हुए मारक पर चल कर वतीत की वो जतीम जरूर हुए, मगर जब वह गुरु बने तो उन्होंने किसी को जतीम नहीं होने दिया उन्होंने सब को गुरु और मांबब चैसा प्रेम पूरी संगत को दिया मैं ऐसे महान सद्गुरु शरी गुरु रामदाश्ची को कोटी कोटी पर नाम करता हूँ जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी मानवता के लेखे लगा दी और एक बर फिर शरी गुरु रामदाश्ची के प्रकाश्पर्व की मैं आप सब को धेर सारी शुप कामनाई देता हूँ तन तन रामदाश्ची गुरु जिन्ह से रिया तिन्हे सवार्या तन बाद वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फत्य